अब आप देखेंगे हमारी स्वेटर की लेंथ जो है पूरी हो चुकी है। जितनी हमारे को लेंथ चाहिए थी उतनी हमने इसको कंप्लीट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम नेक का जो पार्ट है वी नेक का, वो हम घटाना सीखेंगे और शोल्डर किस तरह से हमने घटाने हैं वो मैं आपको बताऊंगी। ये लेंथ हमने पूरी कंप्लीट कर दी है। आप भी इस लेंथ को जब पूरा कंप्लीट कर लेंगे स्वेटर की, यहाँ पे आप देखेंगे बॉर्डर लेंथ के बाद जितना भी आपको डिज़ाइन के बाद जो है स्वेटर की लेंथ रखनी है उसको कंप्लीट करके फिर हम आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो चलिए सीखते हैं। सबसे पहले हम इस तरह से दो फंदों को साथ में लेंगे और दो का एक करेंगे। इस तरह से फिर से वापस इस फंदे को डालेंगे, दो का एक करेंगे। ये हो गए हमारे दो फंदे डिक्रीज, दो, तीन, चार और एक पाँच। इस तरह से हम पांच फंदे डिक्रीज़ करेंगे। ये हमारे शोल्डर के हैं। बाकी आपने जिस तरह से आपका डिज़ाइन है उसी तरह से आपने रो को पूरा कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे मेरे सभी फंदे मैंने उल्टे उल्टे knit करने हैं, तो मैं इनको उल्टा उल्टा बना दूँगी। लास्ट तक हम पूरा इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे, फिर हम दूसरी साइड से डिक्रीज़ करेंगे। इस रो को हम पूरा कर लेते हैं। इस तरह से यहाँ पे हमने पांच घटाने के बाद पूरी रो को बना दिया है। अब हम दूसरी साइड में आएंगे। यहाँ पे भी हम नेक्स्ट साइड में पांच फंदे डिक्रीज़ करेंगे। उसी तरह से करेंगे जिस तरह से हम करते हैं। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। इस तरह से हमने पांच फंदे कर दिए। इसके बाद हमने जो हमारा डिज़ाइन जिस तरह का है उसी तरह से हमने पूरी रो को कंप्लीट करना है। लास्ट तक हम करेंगे। तो इसको हम पूरा कर लेते हैं जो भी हमारा डिज़ाइन है, फिर नेक्स्ट रो बनाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे वन हंड्रेड एंड ये हम हमने रो पूरी करके पांच फंदे यहाँ पे डिक्रीज़ करके, अब पांच फंदे हमने यहाँ पे दूसरी साइड में डिक्रीज़ करने के बाद, दोनों साइड में डिक्रीज़ करने के बाद अब हम दूसरी रो में आएंगे। ये हमारे जो है अब एक सौ, सबसे पहले हमारे एक सौ आठ फंदे थे, दस फंदे हमारे डिक्रीज़ हो गए, पांच राइट साइड से और पांच लेफ्ट साइड से। तो अब हमारे पास एक सौ आठ फंदे बचे हैं। एक सौ आठ में से अब हम चार फंदे और डिक्रीज़ करेंगे। एक, दो, तीन और एक, चार। चार फंदे हमने यहाँ पे डिक्रीज़ कर दिए। 108 में से चार यहाँ पे डिक्रीज़ करेंगे, चार हम इस साइड से, दूसरी साइड से यहाँ पे डिक्रीज़ करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे हमारे टोटल नौ फंदे यहाँ पे डिक्रीज़ हो गए हैं और नौ ही फंदे हमारे इस साइड में डिक्रीज़ होंगे और सेंटर में हम, सेंटर के जो फंदे हैं इनको हम डिवाइड कर देंगे। चार पाँच फंदे हमारे यहाँ पे हैं तो चार फंदे ही हम यहाँ पे और यहाँ पे कट करेंगे तो हमारे पास फिफ्टी फंदे बचेंगे। फिफ्टी फंदों का जो सेंटर है उसको हम वहाँ पे हम दो फंदों का एक करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। फिफ्टी फंदों तक हम इसको सेंटर का करेंगे क्योंकि यहाँ पे भी हमारे फोर फंदे हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा रखने हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे फोर फंदे जैसे हमने यहाँ पे डिक्रीज़ किए हैं तो चार यहाँ पे हमारे डिक्रीज़ होंगे। तो बीच में सेंटर तक, सेंटर के पार्टीशन तक पहुँचते हैं, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी फंदे, फंदों में हम इसको डिवाइड करेंगे। अब आप देखेंगे यहाँ पे हम सेंटर में आ गए हैं। पाँच और चार की कटिंग करने के बाद, यहाँ पे पाँच और चार की कटिंग करने के बाद यहाँ पे सेंटर में हमने दोनों साइड के फंदों को फिफ्टी फिफ्टी डिवाइड किया है। यहाँ पे चार फंदे हमारे एक्स्ट्रा रहेंगे, यानी कि यहाँ पे फिफ्टी फोर रहेंगे, एक साइड में फिफ्टी फिफ्टी तो हमने कर दिए, लेकिन हमने जो फिफ्टी जो हमारा फंदा है, क्योंकि यहाँ पे हमने दो का एक करना है सेंटर में वी नेक की शेप के लिए, तो यहाँ पे हम दोनों साइड से फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन फंदे रखेंगे, प्लस इस साइड में चार फंदे एक्स्ट्रा हैं, तो यहाँ पे हम दो का एक करेंगे। ये हमारा वी शेप की नेक के लिए यहाँ पर रहेगा और इसमें हम मार्कर लगा लेंगे। यहाँ पे मैं सेफ्टी पिन ऐड कर रही हूँ इसमें, ताकि हमें याद रहे कि हमने कौन सा फंदा दो का एक किया था। इस तरह से ये हमने इसमें पिन लगा दी। इसके बाद हम कंटिन्यू आगे तक जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसको बनाएंगे। और यहाँ पे हम इस साइड में पहले तो हम इसको यहाँ से यहाँ तक पूरा कंप्लीट कर लेंगे, एक फंदा बिना बुने रखेंगे लास्ट का, इसको हम पहले पूरा कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम चार फंदे डिक्रीज़ करेंगे। इस तरह से आप देखेंगे हमने इस रो को पूरा कंप्लीट कर दिया है और लास्ट का फंदा बिना बुने उतारा है सेंटर में दो फंदे डिक्रीज़ करने के बाद। अब हम इस साइड में आएंगे। अब आप देखेंगे हमने किस तरह से यहाँ पे ये फंदा हमने बिना बुने उतारा था। अब हम यहाँ पे भी चार फंदे डिक्रीज़ करेंगे, एक, दो, तीन और एक, चार। चार फंदे डिक्रीज़ कर दिए। उसके बाद जैसा हमारा जो भी हमारा पैटर्न है उसको हम फॉलो करते जाएंगे। यहाँ तक सेंटर तक जहाँ पे हमने दो का एक किया है यहाँ तक हम जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी तरह से बना लेंगे। फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कि हमने किस तरह से नेक वाली साइड में डिक्रीज़ करना है। यहाँ पे आप देखेंगे सेंटर में ये हमारा जिसमें हमने पिन लगाई है ये हमारा नेक के लिए फंदा है और यहाँ तक हमने सभी फंदों को बुन लिया है। और यहाँ पे हमने लास्ट में पाँच और चार की कटिंग करते हुए बाकी का डिज़ाइन कंप्लीट करते हुए आए हैं। अब हम यहाँ पे ये सेंटर का फंदा इसको हम एज it is ही रहने देंगे और यहाँ पे हम दो फंदों का एक करेंगे इस तरह से, दो फंदों का एक, और बाकी हमारा जो डिज़ाइन है उसी तरह से हम कंप्लीट करेंगे। बाजू वाली साइड में हम कोई भी फंदा अब डिक्रीज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा डीप कटिंग नहीं की है, पाँच और चार की कटिंग ही की है। तो अब हम अपने इस डिज़ाइन को कंटिन्यू करेंगे और इस साइड से इसको हम बना लेते हैं। बैक साइड से भी हमने यहाँ तक पूरा कंप्लीट करना है। फिर दूसरी रो में हम नेक्स्ट रो में हम डिक्रीज़ करेंगे। पहले हम इस रो को कंप्लीट करेंगे और बैक साइड की रो को भी हम यहाँ तक बना लेंगे। ये हमने बैक साइड की रो कंप्लीट कर दी है। अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। अब हम फिर से दो फंदों का एक करेंगे। ये हम सेकंड टाइम करेंगे कंटिन्यू। पहले हमने पहली रो में किया, फिर बैक साइड की रो को प्लेन बुना। अब हम फ्रंट साइड से फिर से डिक्रीज़ करेंगे और बाकी के डिज़ाइन को एज it is हम पूरा बना लेंगे और बैक साइड की रो को भी बनाएंगे। दो बार हमने लगातार एक रो के बाद हमने डिक्रीज़ किए हैं। अब हम तीसरी बार डिक्रीज़ करेंगे, फिर से दो का एक करेंगे और बाकी पूरे डिज़ाइन को हम फ्रंट साइड की रो को भी हम जिस तरह की है उसी तरह से बना लेंगे और बैक साइड से भी हम इसको यहाँ तक फिर से बना लेंगे। अब हम इसकी नेक्स्ट रो में आ गए हैं। यहाँ पे भी हमने दो फंदों का एक करना है इस तरह से और बाकी जो है जिस तरह का हमारा डिज़ाइन है उसी तरह से हमने कंटिन्यू रखना है। यहाँ पे आप देखेंगे इस तरह से हमने एक, दो, तीन और एक, चार, चार बारी हमने एक एक फंदे कंटिन्यू डिक्रीज़ किए हैं, एक रो के बाद डिक्रीज़ किए हैं। अब हम तब तक, अब हम चार रो के बाद इसको डिक्रीज़ करेंगे, दो का एक करेंगे।
चार रो के बाद दो का एक तब तक करते जाएँगे जब तक कि हमारे पास ट्वेंटी एट या थर्टी फंदे हमारे पास बच जाएँगे, तब तक हम इसको दो का एक करेंगे। लेकिन चार सिलाइयों के बाद करना है। अभी तक तो हमने एक सिलाई के बाद किया था, तो अब हम चार रो के बाद एक एक फंदा दो का एक करते जाएँगे और राइट साइड से ही इसको डिक्रीज़ करना है। तो अब हम इस लेंथ को पूरी कर लेते हैं जब तक कि हमारे जो है आर्म होल और जो है इसकी लेंथ जो है पूरी ना हो जाए, तब तक हम इसको कंप्लीट करेंगे। अब हम चार का एक करते हुए चार रो के बाद दो का एक करेंगे और इस लेंथ को अपनी पूरी करेंगे और दोनों साइड से हम इसी तरह से करेंगे। जब हम दूसरी साइड में आएँगे तो यहाँ पे भी हमने पहले तो कंटिन्यू दो चार रो में जो है दो का एक करना है, उसके बाद चार रो के बाद दो का एक करना है और तब तक करना है जब तक कि आप जितना आप शोल्डर के लिए फंदे रखना चाहते हैं या आप ट्वेंटी एट और थर्टी के बीच में आप रख सकते हैं। अब आप देखेंगे हमने दोनों जो शोल्डर की लेंथ है, आर्म होल की लेंथ है, वो हमने पूरी कर ली है। अब हम दोनों जो फ्रंट साइड का पोर्शन और बैक साइड का पोर्शन है, दोनों को हम इस तरह से उल्टी साइड से इसको करेंगे। जो सीधी वाली साइड है वो हम दोनों साइड की अंदर को रखेंगे। जैसे आप देखेंगे ये बैक साइड के फ्रंट वाली साइड है, सीधी वाली साइड है, और ये है फ्रंट वाले पर, फ्रंट का जो हमारा पोर्शन है उसकी जो है ये फ्रंट साइड है। तो चलिए अब हम इसको डिक्रीज़ करेंगे। किस तरह से हम इसको डिक्रीज़ करेंगे, शोल्डर को इस तरह से हम इसको ज्वाइन करेंगे। यहाँ पे एक फंदा इस सिलाई से लेंगे, एक फंदा अगली सिलाई से, इस तरह से दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट इस तरह से फिर दो फंदे लेंगे, दोनों को एक साथ बुनेंगे और पीछे वाला फंदा आगे वाले फंदे पे इस तरह से घटा देंगे। फिर से एक बार आप देखेंगे दो फंदों को इस तरह से लिया, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर उतार दिया। इसी तरह से हम अपने शोल्डर वाले जो पार्ट है इनको जोड़ेंगे इस तरह से। और शोल्डर में हमारे जो है थर्टी वन फंदे, थर्टी वन थर्टी वन दोनों साइड रखे हैं। आप चाहे तो थर्टी टू भी रख सकते हैं, थर्टी भी रख सकते हैं या फिर ट्वेंटी एट भी रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थर्टी वन थर्टी वन फंदे मैंने दोनों साइड में रखे हैं शोल्डर में। अब हम इसको इसी तरह से डिक्रीज़ करते हुए जाएंगे।
इस तरह से आप देखेंगे ये हमने शोल्डर वाले सभी फंदे डिक्रीज़ कर दिए हैं। अब हम सेंटर वाले फंदे डिक्रीज़ करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे इनको भी हम इसी तरह से डिक्रीज़ करेंगे, दो का एक करते हुए जाएंगे, जितने कि हमारे नेक्स्ट जो हमारा पोर्शन है शोल्डर वाला, इसमें हमारे थर्टी वन फंदे हैं। बाकी सभी फंदों को तो हम दो का एक करेंगे। जो हमारे थर्टी वन फंदे हैं उनको हम दो का एक करेंगे, यानी कि दोनों फंदों को एक साथ डिक्रीज़ करेंगे। ये हम इसी तरह से करते जाएंगे और यहाँ पे हम थर्टी वन फंदे रखेंगे क्योंकि हमारी फ्रंट साइड में थर्टी वन फंदे हैं, तो इसके साथ ही हम इसको ज्वाइन करेंगे। पहले हम इन सभी फंदों को डिक्रीज़ कर लेते हैं। इसी तरह से आपने डिक्रीज़ करने हैं जब तक कि हमारे पास थर्टी वन फंदे नहीं रह जाते। यहाँ पे आप देखेंगे बीच के सभी फंदों को यहाँ से शोल्डर कंप्लीट करने के बाद बीच के जितने भी फंदे थे उनको हमने डिक्रीज़ कर दिया है। अब हम नेक्स्ट जो है सेकंड जो हमारा शोल्डर का पार्ट है इसको भी हम इसी तरह से डिक्रीज़ करेंगे, दो का एक करते हुए। जैसे हमने पहले डिक्रीज़ किया उसी तरह से हम इसमें भी डिक्रीज़ करेंगे। दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, फिर पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार देंगे। इस तरह से हम दोनों शोल्डर के पार्ट को ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह से हम इसको पूरा कंप्लीट करेंगे। मैंने पहले भी आपको जो है बन, इसको शोल्डर के पार्ट को बनाना सिखाया है। अगर आप मेरे चैनल पे और भी वीडियोस आप देख सकते हैं। इस तरह से इसको ज्वाइन करते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है। तो इस तरह से हम इसको पूरी कंप्लीट करेंगे। फिर नेक्स्ट पार्ट में हम बाजू बनाना सीखेंगे। तो इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम सीखेंगे वी शेप की नेक किस तरह से बनाते हैं और बाजुएं जो है इसकी बनेगी, वो हम नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे। तो इसको हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। इस तरह से देखेंगे हमने अपनी स्वेटर की नेक को जो है वो पूरा कर लिया है और हमने धागे को यहाँ पर कट कर दिया है और इसको हम सुई से जो है इस इसी में हम इसको ऐड कर देंगे। तो इस तरह से हमारी वी शेप का जो नेक का पैटर्न है ये बनेगा। अगर आप इसकी वीडियो डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर ऑलरेडी ये वीडियो है वी शेप नेक की, कि किस तरह से हमने वी शेप नेक बनानी है। बिल्कुल डिटेल वीडियो है, आप उसको चेक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट में हम सीखेंगे कि किस तरह से इसकी आर्म जो है, इसकी बाजुएं किस तरह से बनाई जाती है वो हम सीखेंगे।